This is R K Shukla, ex faculty of Allen as well as Aakash Kota. बच्चों अभी हम लोग बात कर रहे हैं test series as well as NCERT reading for NEET 2024। और इस हफ्ते में हम लोग बात कर रहे हैं structural organisation of animal, one week one unit and one lecture one class. और इस सीरीज में आ, दो लेक्चर और दो माइनर टेस्ट हम लोग कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे फ्रॉग के बारे में, कल उसका टेस्ट रहेगा, माइनर टेस्ट फॉर फ्रॉग, और संडे में एक लंबा टेस्ट रहेगा एसर्शन और रीजन वाला। इस हफ्ते के तीनों टॉपिक मतलब tissue, cockroach as well as frog, इन तीनों टॉपिक के लिए रहेगा। तो सारी चीजों को हम कवर कर रहे हैं, पूरा एनसीईआरटी हम लोग कवर कर रहे हैं, तो लगभग ये तय है कि इसके बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। ठीक है, तो चलिए अभी बात करते हैं हम लोग फ्रॉग के बारे में। अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं जो कि इलेवेंथ एनसीईआरटी का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है। ठीक है, तो चलो यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसमें सबसे पहले एनसीईआरटी ने जो दिया है इसके हैबिट और हैबिटेट को डिस्कस किया है, जिसमें पहला पहला पॉइंट है class Amphibia. This animal means frog belongs to class Amphibia. और एम्फीबिया का कैरेक्टर क्या है? Found found in both aquatic as well as terrestrial medium. और कॉमन नेम इंडियन फ्रॉग का क्या है? राना टिग्रीना। बेटा ये सारा आधा घंटे, लगभग आधा घंटे के लेक्चर में हम एक चैप्टर को कवर करते हैं और उसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करते हैं। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना है, ठीक है। सो फिर उसके बाद हमने बात किया, उसके बाद उसके हैबिट एंड हैबिटेट में तीसरी बात आती है कोल्ड ब्लडेड एनिमल। ठीक है ना। तो सबसे पहले थोड़ा हम जान लें what's the meaning of cold blooded animal. बेटा एक बात याद रखना, हमारे हाइपोथैलेमस में थर्मोरेगुलेटरी सेंटर होता है, एम्फीबिया में होता है, एम्फीबिया में नहीं होता, एबिस और मैमेलिया में होता है। जिन एनिमल में ये नहीं पाया जाता वो अपने बॉडी टेम्परेचर को तय नहीं कर पाते, अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते। Such kind of animal are called as poikilothermal और कोल्ड ब्लडेड एनिमल। इनका टेम्परेचर कौन तय करता है? क्लाइमेट। तो ऐसे में इनमें गर्मियों में क्या होता है? समर स्लीप और एस्टिवेशन, और जब विंटर सीजन होता है तो इनमें क्या होता है? विंटर स्लीप और हाइबरनेशन।
और दोनों तरह के स्लीप के दौरान इनमें एक ही टाइप का रेस्पिरेशन काम करता है। This is cutaneous respiration. You have to keep in your brain. इस बात को दिमाग में अच्छी तरह से सेट करके रखना है कि इनके दौरान एक ही तरह का रेस्पिरेशन काम करता है। कौन सा रेस्पिरेशन काम करता है? क्यूटेनियस टाइप ऑफ रेस्पिरेशन। यही सब लिखा हुआ है यहाँ पर। Unable to maintain their own body temperature, do not have constant body temperature, Pisces, amphibia और रेप्टिलिया में ये बात होती है। That's why aestivation, summer sleep and hibernation, winter sleep is found. ठीक है, फिर उसके बाद कैमोफ्लेज। याद रखना फ्रॉग में, एम्फीबिया में प्रोटेक्टिव कलरिंग, कलरेशन, मतलब इनका एनिमी जब भी सामने आएगा तो ये अपने आसपास के क्लाइमेट से अपने कलर को मैच कर लेते हैं। This character is called as camouflage और प्रोटेक्टिव कवरिंग और मिमिक्री, ये कैरेक्टर इसमें होता है। अब थोड़ा सा इसके बॉडी पार्ट के बारे में बात करें। Body is consist of head as well as trunk. As far as question of trunk is there, thorax plus abdomen are collectively called as trunk. ठीक है, और फ्रॉग की बात करेंगे तो याद रखना इसमें नेक, नेक और टेल एब्सेंट होता है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखेंगे। फिर उसके बाद हम थोड़ा सा इसके हेड के बारे में बात करेंगे। देखो हेड के मिड डॉर्सल साइड पर मिड डॉर्सल लाइन होता है। ठीक है, हेड कैसा है? ट्रायंगुलर है। मिड डॉर्सल लाइन के दोनों साइड में बिल्कुल एंटीरियर एंड पर क्या होता है? नॉस्ट्रिल और एक्सटर्नल नियर्स। उसके बाद क्या है? वन पेयर आई, और आई के ऊपर क्या है? निक्टेटिंग मेम्ब्रेन, जो एक्वेटिक लाइफ के दौरान इसे वाटर से बचाता है। और उसके पीछे क्या है? Tympanum. External ear is absent, only middle and internal ear is found. ठीक है ना, तो टिम्पेनम क्या करता है? साउंड के वाइब्रेशन को क्या करता है? रिसीव करता है। तो ये इसके ईयर का रिप्रेजेंटेटिव है। You have to keep in your brain. फिर थोड़ा इसके लेग के बारे में बात करने की जरूरत है। देखो ये इसका फोर लिम्ब है और ये इसका हाइंड लिम्ब है। फोर लिम्ब में कितना डिजिट है, कितना फिंगर है? 1 2 3 4। अब याद रखना केवल मेल के फोर लिम्ब में फर्स्ट फिंगर के नीचे एक पैड जैसा स्ट्रक्चर पाया जाता है। This is called as copulatory और नप्चियल पैड। इसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का मेन कैरेक्टर है, इस बात को याद रखना। अगर हम हाइंड लिम्ब का बात करेंगे तो इसमें 1 2 3 4 5 कितना डिजिट है? 5 डिजिट या 5 फिंगर है। उसके बीच में क्या है? उसके बीच में एक वेब है जिसका इस्तेमाल किसमें होता है? जिसका इस्तेमाल होता है स्विमिंग के दौरान, वाटर स्विमिंग के दौरान होता है। और एक बात और याद रखना, जब ये जंप करता है तो, तो जंप के लिए पुश कौन देता है?
Hind limb. और जंप करने के बाद जब इसको जमीन पर वापस आना होता है तो इसके वेट को संभालने का काम कौन करता है? ये फोर लिम्ब करता है। इस बात को बच्चों अच्छी तरह से याद रखना, मतलब जंप की शुरुआत कौन करेगा? हाइंड लिम्ब, और उसे कंप्लीट कौन करेगा? Fore limb. इस बात को अच्छी तरह से यहाँ पर याद रखना, यही सब बात यहाँ पर लिखा हुआ है। और इसके अगर आप लिम्ब की बात करो, फोर लिम्ब का साइज कैसा है? छोटा है। हाइंड लिम्ब कैसा है? लार्जर है। और फोर लिम्ब क्या करता है? Handle body weight after jump during leap, और लार्जर क्या करता है? Jumping during leap. अगर बॉडी कलर की बात करते हो तो याद रखना डोर्सल साइड में बॉडी कैसा है? Olive green with dark irregular spots. इसका फॉर्मूला हमने दिया है dog, D for dorsal, O for olive, G for green. On the ventral skin, the skin is uniformly, uniformly pale yellow. Ventral side में कैसा है? पेल येलो है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। फिर थोड़ा सा स्किन के बारे में बात करेंगे। स्किन इसका कैसा होता है? स्मूथ होता है, स्लिपरी होता है, due to the presence of mucus gland. इसमें बहुत सारा म्यूकस ग्लैंड होता है, जिसके चलते इसका स्किन कैसा होता है? स्किन जो है इसका स्लिपरी होता है। और याद रखना, the skin is always maintain in a moist condition. Skin हमेशा मॉइस्ट रहता है। क्यों मॉइस्ट रहता है? क्योंकि स्किन से इसे रेस्पिरेशन करना होता है। और याद रखना, ये कभी भी वाटर ड्रिंकिंग नहीं करता, ये अपने स्किन से वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। थोड़ा सा इसका एक्सटर्नल फीचर का डिटेल है। नॉस्ट्रिल के बारे में हमने बात कर लिया, आई के बारे में हमने बात कर लिया, टिम्पेनियम के बारे में हमने बात कर लिया, और लिम्ब के बारे में भी हमने बात कर लिया। लिम्ब का काम क्या है? Swimming, walking, leaping and burrowing, इन सभी के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। हाँ, थोड़ा सा वोकल सैक के बारे में बात करना। इसके हेड के नीचे, हेड के लेटरल साइड पर आ, मेल में क्या होता है? वोकल सैक होता है, जो क्या करता है, जो इसका क्रॉकिंग साउंड है, मतलब टर टर का साउंड है। बेटा यहाँ थोड़ा सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के बारे में हम बात कर रहे हैं, मतलब कौन कौन से कैरेक्टर हैं जो मेल और फीमेल को अलग करते हैं। तो मेल के बारे में, मेल के हेड के नीचे क्या है? वोकल सैक है, और ये वोकल सैक क्या करता है, ये उसके क्रॉकिंग साउंड को, जो टर टर की आवाज आप सुनते हो, कभी रेनी सीजन में ध्यान से सुनना, जब टर का साउंड आता है तो एक जोर से आता है, उसके बाद एक मतलब लाउडर साउंड होता है और एक धीमे से आता है, डिम साउंड होता है। तो जो लाउडर साउंड होता है वो किसका होता है? मेल का। जो डिम साउंड होता है वो फीमेल का होता है। तो ये स्ट्रक्चर मेल में है, फीमेल में एब्सेंट। दूसरा भी हमने बात किया copulatory pad, it is found only in male and absent in female. Male में ये है लेकिन फीमेल में ये एब्सेंट है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। कहाँ होता है? फोर लिम्ब के फर्स्ट फिंगर के बेस पर होता है। क्या होता है? कॉपुलेटरी और नप्चियल पैड। अभी अभी हम इसका बात करके आए। अब थोड़ा सा बात कर लें इसका एलिमेंट्री कैनाल के बारे में। देखो एलिमेंट्री कैनाल में सबसे क्या है? माउथ।
माउथ के बाद क्या? बक्कल कैविटी, बक्कल कैविटी के बाद फैरिंक्स एंड एसोफेगस, उसके बाद स्टमक, उसके बाद small intestine. Small intestine is consist of duodenum as well as ileum, jejunum नहीं होता। एंड लार्ज इंटेस्टाइन, ये हो गया large intestine, it is consist of rectum. Rectum कहाँ जाकर खुल जाता है? क्लोएका में खुल जाता है। और उसके क्लोएका के वेंट्रल साइड पर क्या खुलता है? यूरिनरी ब्लैडर। ठीक है, ये क्या करता है? यूरिन को स्टोर करता है। याद रखना, cloaca is a common opening for faecal material, urine as well as gamete. ठीक है, तो और इसका जो एक्सटर्नल ओपनिंग है क्लोएका का, this is called as cloacal aperture. फिर थोड़ा सा बात करेंगे एलिमेंट्री कैनाल के बारे में। तो देखो, alimentary canal is short because frog are carnivorous and hence the length of intestine is reduced. याद रखना, जितने कार्निवोरस मांसाहारी एनिमल हैं उनमें एलिमेंट्री कैनाल की लंबाई कम होती है, और जितने भी शाकाहारी एनिमल हैं उनमें एलिमेंट्री कैनाल की लंबाई ज्यादा होती है। थोड़ा सा टंग के बारे में बात करेंगे। टंग देखो इसका कैसा है, एक तो ये एंटीरियर के बजाय देखो ये एंटीरियर साइड पर क्या होता है, अटैच होता है, पोस्टीरियर साइड पर फ्री होता है। और पोस्टीरियर साइड में कैसा होता है, बाइलोब्ड होता है। एंटीरियर साइड में ये बक्कल कैविटी के साथ में अटैच है, पोस्टीरियर साइड में फ्री है। जब भी शिकार करना होगा तो ये पोस्टीरियर साइड पलट के बाहर आ जाता है, जिसके चलते ये दूर तक जाता है। And food is captured by the bilobed tongue. Food को कैप्चर करने का काम कौन करता है? बाइलोब्ड टंग करता है। फिर एलिमेंट्री कैनाल किससे मिलकर बना है? अगर आप डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करोगे तो सारे कॉर्डेटा में दो ही कंटेंट से बना alimentary canal as well as digestive gland. Alimentary canal में कौन सा, कौन कौन सा पार्ट है? माउथ है, buccal cavity, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine which is consist of only duodenum and ileum, large intestine which is consist of rectum only, and cloaca which carry urine, stool and gametes. अगर आप डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करते हो तो गैस्ट्रिक ग्लैंड है, कहां पर है? स्टमक में, और ये एचसीएल का सिक्रेशन करती है। उसके अलावा लीवर है, पैंक्रियाज है और इंटेस्टाइनल ग्लैंड है। लीवर क्या करता है? फैट मटेरियल का इमल्सिफिकेशन करता है। और पैंक्रियाटिक जूस क्या करता है? पैंक्रियाटिक जूस उसका डाइजेशन करता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। फिर थोड़ा सा बात करेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ फ्रॉग। देखो, aquatic life, aestivation and hibernation, इन तीन कंडीशन में इसमें केवल क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होता है, मतलब रेस्पिरेशन बाय मॉइस्ट स्किन।
याद रखना इन कंडीशन में आ, केवल स्किन से रेस्पिरेशन होता है। लेकिन जब ये लैंड लाइफ में है, जमीन पर है, तो तीन तरह का रेस्पिरेशन होता है। सबसे पहले क्या होता है? पल्मोनरी रेस्पिरेशन बाय लंग, उसके बाद cutaneous respiration by skin and buccopharyngeal respiration by lining of buccal cavity as well as pharynx. तो ये याद रखना, टेरेस्ट्रियल लाइफ में ये तीनों चीजें काम करता है। लेकिन अगर ये एस्टिवेशन, एस्टिवेशन का मतलब क्या होता है? समर स्लीप। हाइबरनेशन का मतलब क्या होता है? विंटर स्लीप। या एक्वेटिक लाइफ है में है तो एक ही टाइप का रेस्पिरेशन काम करता है, कौन सा? क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, ठीक है ना। फिर उसके बाद थोड़ा सा बात करेंगे इसके रेस्पिरेशन ड्यूरिंग टेरेस्ट्रियल लाइफ, थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लें। पल्मोनरी रेस्पिरेशन कैसे होता है? लंग से होता है, और इसमें one pair pink elongated lungs in upper part of trunk thorax. बेटा एक बात याद रखना, एक बात यहां मैं तुम्हें बता दूं, हम लोग पूरी तरह से एनसीईआरटी को ही डिस्कस कर रहे हैं, केवल उसको आसान बनाने के लिए हमने चार्ट बनाया है। अगर कहीं एनसीईआरटी का कोई कंटेंट चार्ट या डायग्राम में नहीं आ पाता तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक आध पेज पर उसके फैक्ट को हम लिख देते हैं। अदरवाइज इजी बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, हम लोग चार्ट और टेबल का इस्तेमाल कर रहे हैं, ताकि चीजें आपके लिए आसान हो और इजी हो। इस बात को दिमाग में सेट करके अच्छी तरह से रखना है, ठीक है ना। चलो, तो पल्मोनरी रेस्पिरेशन कैसे होता है? लंग से होता है। क्यूटेनियस और इंटेग्यूमेंटरी रेस्पिरेशन मोइस्ट स्किन से होता है, और इसमें क्या होता है? Dissolve oxygen in water is exchange through the skin by diffusion, skin से इसका एक्सचेंज हो जाता है। और buccopharyngeal by the lining of buccal cavity and pharynx. ये सारे एनसीईआरटी के पॉइंट हैं जिनको हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। फिर थोड़ी सी पल्मोनरी रेस्पिरेशन में जो एयर का पैसेज होगा वो क्या होगा? आउटसाइड एयर सबसे पहले कहाँ जाएगा? नॉस्ट्रिल में, उसके बाद बक्कल कैविटी, उसके बाद लंग्स में जाएगा। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। फिर थोड़ा सा बात कर लें इसके सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। It is consist of two part, पहला ब्लड वैस्कुलर सिस्टम और दूसरा lymphatic system. Blood vascular system is consist of heart, blood vessels and blood, while lymphatic system is consist of lymphatic heart. याद रखना लिम्फेटिक हार्ट हमारे सर्कुलेशन में नहीं होते। Lymph channel, lymph node and lymph, ये बात याद रखना। इतना का, अब इसका हार्ट का बात करें तो हार्ट में तीन मेन चैम्बर हैं और दो एसेसरी चैम्बर हैं। मेन चैम्बर कौन सा है? राइट ऑरिकल है, लेफ्ट ऑरिकल है और सिंगल वेंट्रिकल है। All these are main chamber, that's why This heart is called as three chamber heart. अब दो एसेसरी चैम्बर है। देखो ये साइनस वेनोसस है, ये राइट एट्रियम के साथ में अटैच है, जबकि कोनस या ट्रंकस आर्टेरियोसिस वेंट्रिकल के साथ अटैच। बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सबसे पहले कहां जाएगा? साइनस वेनोसस में, फिर कहां जाएगा? राइट ऑरिकल में, उसके बाद कहां जाएगा? वेंट्रिकल। ऑक्सीजनेटेड ब्लड सबसे पहले कहां जाएगा? लेफ्ट ऑरिकल, उसके बाद वेंट्रिकल में। वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मिक्सचर होगा, जिससे क्या बनेगा? Mixed blood. It will be enter into truncus arteriosus. ये पूरी बॉडी को सप्लाई होगा और रेस्पिरेटरी ऑर्गन में जाएगा। Such kind of heart is called as three chamber और ट्रंकस हार्ट। ये एम्फीबिया में होता है। एम्फीबिया के अलावा रेप्टाइल में भी सेम टाइप का हार्ट। फिर इसमें एक दो खास बात है। इसमें क्या है? हेपेटिक पोर्टल सिस्टम पाया जाता है। हेपेटिक पोर्टल सिस्टम में याद रखना एलिमेंट्री कैनाल का जो ब्लड है उसे कहां ले जाया जाता है? लीवर। एलिमेंट्री कैनाल के चार ऑर्गन से, खासतौर से stomach, spleen, pancreas as well as intestine, इन चारों ऑर्गन का जो ब्लड है हेपेटिक पोर्टल वेन से कहां ले जाया जाता है? लीवर, ठीक है ना। और इसके दोनों साइड में कैपिलरी होती है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? जो एक्सेस फूड मटेरियल है उसको लीवर में स्टोर करना। It is found in amphibia. इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। उसके अलावा इसमें रीनल पोर्टल सिस्टम भी है, जिसमें लंबर रीजन और लेग, कमर और पैर का जो ब्लड है वो रीनल पोर्टल सिस्टम से कहां लेकर जाया जाता है? किडनी में। This is called as renal portal system. Renal portal system is found Pisces, Amphibia, Reptilia, vestigial in Aves and absent in Mammalia. Got it my point? फिर अगर, अगर इसके हम ब्लड के बारे में बात करते हैं तो आरबीसी कैसा है? सर्कुलर है एंड न्यूक्लिएटेड है और लार्ज साइज का है, लेकिन इसकी डेंसिटी कम हो जाती है। याद रखना, हम ये यूकैरियोटिक आरबीसी है। हमारी बॉडी में जैसे होता है मैचुरेशन के पहले यूकैरियोटिक होता है, बाद में कैसा हो जाता है? प्रोकैरियोटिक। वैसी आरबीसी ये नहीं है। उसके अलावा क्या है? डब्ल्यूबीसी है, ब्लड प्लेटलेट है जिसे स्पिंडल सेल भी कहते हैं। तो ये इसका ब्लड हो जाता है। अब बात करेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में बात करने से पहले एक डायग्राम हम देखें। देखो ये वन पेयर किडनी है, इसमें ये जो आप देख रहे हो थ्री लोब से बना हुआ वन पेयर किडनी है। ये मेल का यूरिनोजेनाइटल सिस्टम। अब देखो किडनी के आगे क्या लगा है? Fat body. ध्यान से देखना, कुछ बेसिक स्ट्रक्चर। किडनी के आगे क्या लगा है? Fat body. और किडनी के साइड में क्या लगा है? टेस्टिस।
टेस्टिस से क्या निकलता है? वास एफरेंस। और वास एफरेंस कहाँ चला जाता है? ये किडनी के अंदर चला जाता है। फिर से एक बार ध्यान से देखो, one pair testis consist of three lobe. Testis के अपर साइड पर क्या है? फैट बॉडी, और आउटर साइड पे क्या है? टेस्टिस। टेस्टिस से वास एफरेंसिया निकलता है, किडनी के अंदर चला जाता है। फिर किडनी के अंदर से एक डक्ट का ओरिजिन होता है जिसका नाम है यूरिनोजेनाइटल डक्ट। मेल के केस में यूरिनोजेनाइटल डक्ट है, फीमेल के केस में यूरिनरी और जेनाइटल डक्ट अलग-अलग हो जाएगी। ये कहाँ खुलता है? क्लोएका में, और यहां से इसका यूरिन को स्टोर किया जाता है यूरिनरी ब्लैडर में। जरा इस डायग्राम को यहां ध्यान से देख लेना। Got it my point? अब जरा हम पिछले उस पर आते हैं। अब हम जो पिछला डायग्राम देख रहे थे, जो एक चार्ट है इसका, उसको समझने का प्रयास करते हैं। देखो सबसे पहले क्या है? मेसोनेफ्रिक किडनी वन पेयर, कहां पर है? Posterior side of body cavity, body cavity के पोस्टीरियर साइड में है, और both side of vertebral column, ये इसका लोकेशन हो गया। फिर यूरेटर वन पेयर, जिसको अभी हमने लिखा है यूरिनोजेनिटल कैनाल इन मेल, और फीमेल में क्या हो जाएगा? यूरेटर, और ये कहाँ खुलता है? क्लोएका में खुलता है। उसके बाद urinary bladder and cloaca. The thin walled urinary bladder is present ventral to the rectum which also open into cloaca. ये इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम का सारा डिटेल यहां पर हो जाता है। एक लाइन यहां पर लिखा हुआ है, the frog excrete urea and thus is a ureotelic animal. इसका जो मेन एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो क्या है? यूरिया है, तो एनिमल कैसा हो जाएगा? Ureotelic animal. Excretory waste are carried by blood into the kidney. Blood से कहा जाता है? किडनी में जाता है, and it is separated and excreted. इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। अब उसके बाद बात करेंगे nervous system. It is consist of three type of system: central nervous system, peripheral nervous system and autonomic nervous system. Central nervous system is consist of brain and spinal cord. Peripheral nervous system is consist of cranial nerve as well as spinal nerve, and autonomic nervous system is consist of sympathetic and parasympathetic nervous system. और याद रखना क्रेनियल नर्व इसमें कितना 10 पेयर है, हमारी तरह से 12 पेयर इसमें नहीं पाया जाता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। थोड़ा ब्रेन के बारे में बात कर लें, इसमें कितना पार्ट है? फोर ब्रेन है, मिड ब्रेन है, हाइंड ब्रेन है। फोर ब्रेन किससे बना है? ऑल्फैक्टरी लोब, जो कि हमारे ब्रेन में नहीं पाया जाता। और उसके बाद क्या है? सेरिब्रम वन पेयर है, और उसके बाद डाइंसेफेलॉन है। अगर मिड ब्रेन का बात करेंगे, कॉर्पोरा बाइजेमिना मतलब टू हॉलो ऑप्टिक लोब।
ठीक है, हमारे केस में कितने होते हैं? हमारे केस में फोर ऑप्टिक लोब होते हैं, इसके केस में कितना है? टू है। हमारा जो ऑप्टिक लोब है लगभग सॉलिड होता है, जबकि इसमें क्या होता है? कैविटी होती है। अगर हाइंड ब्रेन की बात करेंगे, it is consist of cerebellum as well as medulla oblongata and pons is exclusively absent, pons is found only in mammals. अब उसके बाद बात करेंगे सेंसरी ऑर्गन के बारे में। बेटा बिल्कुल एनसीईआरटी को हम डिस्कस कर रहे हैं। थिग्मो रिसेप्टर मतलब क्या है? रिसेप्टर फॉर टच, इसमें कौन सा है? सेंसरी पैपिला है। गस्टेटो मतलब रिसेप्टर फॉर टेस्ट, इसमें क्या है? टेस्ट बड टंग पर होता है। Olfacto receptor means receptor for smell, इसमें कहाँ होता है? नेसल एपिथेलियम में होता है। थोड़ा सा आई और ईयर के बारे में भी बात कर लें। जो आई है, eye in a frog, a pair of spherical structure situated in orbit in skull. Diagram में हमने देखा था हेड के दोनों साइड में है और निक्टेटिंग मेम्ब्रेन से ढकी हुई है। These are simple eye possessing only one unit. Arthropoda की तरह मल्टीपल यूनिट से नहीं बना है। अगर एक्सटर्नल ईयर की, अगर ईयर की बात करेंगे तो external ear is absent frog and only tympanic tympanum can be seen externally. The ear is an organ for hearing as well as balancing, equilibrium as well as acoustic. ये सारी चीजें हमने पढ़ी हुई हैं, आगे आगे हम और भी पढ़ेंगे। फिर ये डायग्राम जो अभी हम देख कर आए हैं, टेस्टिस, टेस्टिस के बाद fat body, vas deferentia, urinogenital duct and opening of urinogenital duct. अब इसका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का थोड़ा सा डिटेल हमें और देखना है, तो हमने टेस्टिस का डिटेल में स्ट्रक्चर यहाँ पर देखा है। देखो ये टेस्टिस है, टेस्टिस की जो कवरिंग है वो क्या कहलाती है? This is, this is called as mesorchium. ये टेस्टिस की कवरिंग है and covering of testis is called as mesorchium. इस बात को अच्छी तरह से याद रखना है, क्या कहलाता है? मेसोर्कियम। टेस्टिस से क्या निकलता है? टेन टू ट्वेल्व वास डिफरेंशिया। और एक किडनी के अंदर एक कैनाल है जिसका नाम है Bidder canal. Bidder canal is a connection in between testis as well as kidney. याद रखना, इस पर बहुत क्वेश्चन आता है। Bidder canal is found only in male frog, it is found in kidney and the junction in between vas efferentia as well as kidney. फिर यहां से क्या निकलेगा? यहां से ये एक्सक्रीटरी डक्ट निकलेगा और ये कहां जाकर खुल जाएगा? यूरेटर या मेल यूरिनोजेनाइटल एपर्चर। ये नेफ्रॉन है, किडनी कितने लोब से बना है? कुल मिलाकर तीन लोब से यहां पर बना हुआ है। थोड़ा सा स्ट्रक्चर और देखो, ये टेस्टिस, ये बिडर कैनाल, दोनों के बीच में टेन टू ट्वेल्व वास डिफरेंशिया। बेटा मैं इसका बार बार डायग्राम दिखा रहा हूं क्योंकि इस स्ट्रक्चर का मेल फ्रॉग में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा कहीं भी ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता। ठीक है, ये यूरेटर और मेल यूरिनोजेनाइटल डक्ट है, ये क्या है? क्लोएका है, उसमें जाकर ये खुल जाता है और पास यूरिन Faecal material as well as gamete, तीनों को ये पास करता है। That's why this is called as cloaca. फिर यूरिन का पैसेज क्या होगा? अगर मेल फ्रॉग में बात करते हैं तो देखो अब यहाँ पे इसका देख लो, स्पर्म का पैसेज क्या होगा, टेस्टिस से कहाँ जाएगा, वास इफ्रेंसिया, वहाँ से कहाँ जाएगा, बिडर कैनाल, बिडर कैनाल से कहाँ जाएगा, एक्सक्रीटरी कैनाल इन किडनी, फिर यूरिनोजेनिटल कैनाल, फिर क्लोएका एंड क्लोइकल एपर्चर, और वहाँ से ये बाहर निकल जाएगा, फीमेल जेने, फीमेल, आ, ये बाहर निकल जाएगा, और इसका बाहर निकलना स्पर्म का क्या कहलाता है, इंसेमिनेशन। ठीक है, फिर थोड़ा सा बात किया है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। जब हमने बात किया मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में, it is consist of testis one pair, vas efferentia ten to twelve, ठीक है, ten to twelve pair, Bidder's canal, excretory canal, then urinogenital canal और क्लोएका। फीमेल में बात करेंगे तो ovary one pair, oviduct and cloaca, क्योंकि इसमें एक्सक्रीटरी कैनाल और ये अलग अलग होता है। डायग्राम देखो, ये ओवरी, ओवरी के ऊपर क्या लगा है, फैट बॉडी नीचे, और ये दो, ये दोनों स्ट्रक्चर कहाँ, किडनी के ऊपर है। ठीक है, लेकिन अब ध्यान से देखो, ओविडक्ट का किडनी से कोई कनेक्शन नहीं, यहाँ से ओवा बाहर निकलेगा और देखो ये ओविडक्ट है, ये ओविडक्ट में जाएगा। ओविडक्ट का पहला पार्ट क्या है, ऑस्टियम, ये ऑस्टियम में एंटर कर जाएगा, फिर ये ओविडक्ट में जाएगा। ओविडक्ट की ओपनिंग कहाँ होगी, क्लोएका में होगी। जबकि किडनी का जो डक्ट है वो केवल यूरेटर कहलाता है, यूरिनोजेनाइटल एपर्चर नहीं कहलाता। बच्चों इस बात को याद रखना, it is called as only ureter and not urinogenital canal, while in case of male it is called as urinogenital canal. तो मेल में भले ही ओवरी किडनी के ऊपर है, बट किडनी से कोई फंक्शनल उसका रिलेशन नहीं है। किडनी से ओवम निकलेगा, मतलब ओवरी से ओवम निकलेगा और ओवो कहाँ जाएगा, और सीधे सीधे ओविडक्ट में जाएगा। इस बात को जरा दिमाग में सेट करके रखना है, ठीक है। और एक मैच्योर फीमेल एक बार में 2500 टू 3000 ओवा एक टाइम में रिलीज करती है at the end of amplexus और सेक्सुअल एम्ब्रेस। देखो एक बात याद रखना कि जब इसका ब्रीडिंग सीजन आता है तो पहले क्या होता है, क्रॉकिंग साउंड होता है, उसके बाद मेल जो होता है फीमेल के बैक पर आकर बैठ जाता है, and this position is called as, uh, sexual embrace or amplexus. This is called as sexual embrace or amplexus. You have to keep in your brain, इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर उसके बाद उसके बाद क्या होता है, ओवा का रिलीज होता है। कितने ओवा का होता है, 2500 to 3000 ova at a time at the end of amplexus और सेक्सुअल एम्ब्रेस और सेक्सुअल एक्ट।
Fertilization is external and take place in water. Development involve a larger list larval stage called tadpole. Development कैसे होता है? टेडपोल के थ्रू होता है, ठीक है। And tadpole undergoes metamorphosis to form the adult. Tadpole का मेटामॉर्फोसिस होता है जिससे क्या होता है? एडल्ट बन जाता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। उसके बाद फ्रॉग का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हमें देखना है। तो सबसे पहले frog are beneficial for mankind because they eat insect and protect the crop. ये इंसेक्ट को खाते हैं और हमारे क्रॉप को बचाते हैं। उसके अलावा याद रखना, frog maintain biological balance because these serve as an important link of food chain and food web in ecosystem. Ecosystem के फूड चेन और फूड वेब का ये बड़ा लिंक है। Uh, in some in some country the muscular leg of frog are used as food by man. ठीक है बेटा, यहाँ पर आ, सारे फ्रॉग को जितना एनसीईआरटी में है उसको हमने डिस्कस कर लिया है। और भी बहुत सारी बातें हैं जिनको मैं डिस्कस करने का मेरा मन करता है, लेकिन यहाँ सवाल मेरे मन का नहीं है। सवाल हम यहाँ किसके लिए बैठे हैं? नीट के लिए बैठे हैं। तो हम, हमें वो तरीके डेवलप करने हैं जिनसे नीट आसान हो और, और जिससे हम याद भी कर सकें और हमें चीज़ें दिमाग में, चीज़ों को हम आसानी से रिटेन कर सकें। और पूरा एनसीईआरटी हम कवर कर रहे हैं, तो इससे बाहर क्वेश्चन जाने का प्रश्न ही पैदा नहीं होता। ठीक है, कल, आ, इसका ट-, कल इसका टेस्ट रहेगा फ्रॉग का, और संडे को मेगा टेस्ट होगा जिसमें इन तीनों टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। किन किन टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे? हम टिश्यू को लेंगे, टिश्यू के अलावा, टिश्यू के अलावा हम किसको लेंगे? उसके अलावा कॉकरोच, कॉकरोच के अलावा फ्रॉग, इन तीनों को हम कवर करेंगे। ठीक है, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। Okay, all the best.